हेलो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो ये है realme Narzo 70X, ठीक है। अब इसके अंदर कैमरा की क्लैरिटी कैसी देखने आपको मिलती है, किस तरीके से ओवरऑल इसका परफॉर्मेंस है, हर एक चीज़ के बारे में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो देख लीजिए ओवरऑल इसका बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है एंड उसके साथ में ये आता है आपको 120 हर्ट्ज के डिस्प्ले के साथ, तो काफ़ी बढ़िया चलता है। उसके साथ में आपको सेटिंग में भी जा करके दिखाता हूँ, तो सेटिंग्स का मूवमेंट देखिए आप, देखिए मतलब कितना स्मूथली जो है यहाँ पे मूवमेंट इसका आपको देखने मिल जाता है, ठीक है। अब उसके बाद में realme Narzo 70X, इसके अगर अबाउट डिवाइस में जाता हूँ तो आपको यहाँ पे देखने मिलता है realme का यूआई मिलता है, उसके अंदर आपको स्टोरेज मिल जाता है। एंड्रॉइड वर्जन कौन सा है तो एंड्रॉइड वर्जन 14 है। आपको मैं यहाँ पे क्लिक करके भी दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिएगा, आप जब यहाँ पे टैप करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि एंड्रॉइड वर्जन 14 पे ये चलता है। उसके बाद में यहाँ पे आपको बैक करना है तो आप बैक कर सकते हो, नीचे से बटन्स आते हैं यहाँ से। उसके बाद में मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मॉडल कौन सा है, बैटरी कैपेसिटी इसके अंदर कितनी आपको देखने मिलती है, उसके साथ में इसके अंदर कौन सी कौन सी रैम है, तो छः जी बी का रैम है एंड आप इस रैम को जो है एक्सपांड भी कर सकते हो अगर आपको लगता है तो। उसके बाद में इसका स्टोरेज देख लीजिए आप, कितना स्टोरेज आपको यहाँ पे अवेलेबल है, कैसे कैसे मिलता है, सिस्टम आपको कितना यूज़ करती है एंड उसके बाद में अदर्स आपको कितना यूज़ करती है। सिस्टम आपको लगभग बारह जी बी का डेटा जो है वो यूज़ कर लेती है। अब उसके बाद में यहाँ पे जो realme का ऑफिशियल वर्जन है 5.0, ओके। अब इसके आगे वाला अगर वर्जन आपको चाहिए तो आपको वेट करना पड़ेगा, अपडेट आने का वेट करना पड़ेगा। स्क्रीन साइज आपको पता है 17.07 सेंटीमीटर्स है। फ्रंट कैमरा रियर कैमरा कितना है वो आप यहाँ पे देख सकते हो, मतलब एज इन उसका मेगापिक्सल्स कितना है। तो फ्रंट कैमरा है आपको 8 मेगापिक्सल का मिलता है, रियर कैमरा आपको 50 मेगापिक्सल का एंड 2 मेगापिक्सल का मिलता है। अगर मैं ओवरऑल इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बिल्ड क्वालिटी मुझे इसकी लगती है। अगर मैं इसे यहाँ पे ऐसा खड़ा भी करना चाहूँ तो ये यहाँ पे ये स्ट्रेटली खड़ा भी हो जाता है। देखिए अब आपको शायद से दिखाई नहीं दे रहा होगा तो मैं कैमरा को थोड़ा सा यहाँ पे टिल्ट करता हूँ ऊपर के साइड में। I hope अभी आप देख सकते हो कितना आसानी से जो है ये डिवाइस हमारे यहाँ पे जो है स्टैंड कर रहा है, मतलब कि खड़ा हो चुका है आसानी से। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आपको शायद से पता होनी चाहिए। अब जैसे मैंने इसको यहाँ पे ऐसा रखा हुआ है तो इस साइड से भी आप देख लीजिए इजीली, मतलब ये जो है नॉर्मली खड़ा हो जाता है नॉर्मली। अब देखिए यहाँ पे किसी ने भी कुछ भी टच नहीं किया है, मैंने दोनों हाथ साइड में है एंड ये बहुत आसानी से जो है यहाँ पे स्टैंड कर जाता है। तो मतलब जो होता है ना, कुछ लोगों को पता चाहिए या फिर उन्हें लगता है कि अपना बस आईफोन ही ऐसा सीधा ऐसा खड़ा हो सकता है, तो नहीं भाई, एंड्रॉयड भी काफ़ी बढ़िया सा काम करने लग चुका है। एंड एंड्रॉयड के अंदर भी आपको कुछ ऐसी चीज़ें देखने मिलती है जो शायद से आपने कभी कभी देखी नहीं होगी या फिर वो एप्पल में आप देखते हो वो सब चीज़ें, ठीक है। चलिए अब मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ इसकी अलग अलग फीचर्स के बारे में। सबसे पहले चीज़ इसके अंदर आपको जो मिल, मिलता है जेस्चर्स आपको इसके अंदर देखने मिलते हैं। अब जेस्चर्स यानी क्या होता है, अगर कुछ लोगों को नहीं पता जेस्चर्स एंड बटन्स क्या होता है, तो बटन्स यानी कि ये जो नीचे वाली चीज़ें आप देख सकते हो इसे कहते हैं बटन्स। एंड जेस्चर्स आप कैसे अप्लाई कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। जेस्चर अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा GES, यहाँ पे आपको सर्च करना पड़ेगा, ठीक है, GES।
आप यहाँ पे एयर जेस्चर भी कर सकते हो अगर आपको चाहिए तो। नॉर्मल जेस्चर्स यहाँ पे आप देख सकते हो, एडिशनल सेटिंग्स में आपको मिलता है। सिस्टम नेविगेशन में जाइए एंड यहाँ पे आपको जेस्चर्स का ऑप्शन मिलता है। जेस्चर्स का ऑप्शन जब आपको मिलता है तो आप, आपको यहाँ पे याद रखना पड़ता है कि gestures to navigate navigation button will be hidden, मतलब कि जो नीचे वाले बटन होते हैं वो ऑटोमेटिकली हिड हो जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे ओके, हम अब हमें करना है लर्न, ठीक है। अब देखिए जैसे मैं अब देखिए जेस्चर्स कैसे चल रहे हैं, स्वाइप लेफ्ट स्वाइप राइट, तो मतलब जेस्चर्स पहले आपको सीखना पड़ेगा। तो अब नीचे से ऐसे स्क्रॉल करना है, तो ये सिखा रहा है अपने को कि कैसे करते हैं। देखिए अभी मुझे अगर पीछे जाना है तो इस तरीके से मैं पीछे जा सकता हूँ, मुझे वापस इस स्क्रीन पे आना है तो वापस इस स्क्रीन पे आ सकता हूँ मैं। तो इस तरीके से ये जो जेस्चर, ये देखो ये जो है पीछे जाने के लिए ये वाला बटन है। अगर मैं नीचे से स्क्रॉल करता हूँ तो अपना नॉर्मल रैम वाली मेमोरी में आ जाते हैं हम लोग ईजिली। तो हम फिलहाल तो पीछे जाएंगे, जेस्चर्स के बारे में हमने ऑलरेडी देख लिया है। अब जो इस फ़ोन के अंदर मैं आपको अगले वीडियो में बताने वाला हूँ कि एक्चुअल में ये फ़ोन चलता कितना टाइम तक है, मतलब कि बैटरी पे कितना टाइम तक चलता है, इसका बैटरी टेस्ट कैपेसिटी कैसा है एंड ओवरऑल परफॉर्मेंस। अगर यहाँ पे इसकी बैटरी के बारे में बात किया जाए तो बैटरी अगर आप देखोगे तो अभी लगभग thirty two percent already charge हो चुकी है। अब ये लास्ट कर सकती है लगभग नौ घंटे ट्वेंटी नाइन मिनट के आसपास तक, ठीक है, तो चल जाता है। उसके बाद में smart charging, charge limit, more settings, ये सब चीज़ों के बारे में मैं आपको अगले वीडियो में बताने वाला हूँ। स्पेशल बैटरी वाला वीडियो एक आने वाला है। उसके साथ में अबाउट सेटिंग में जैसे मैंने आपको बताया कि एडिशनल सेटिंग में जाकर के आप जेस्चर्स इस पर सेट कर सकते हो, तो हमने यहाँ पे ऑलरेडी जेस्चर्स सेट किए हुए हैं। अगर आपको नहीं पता है तो जेस्चर्स आपको सेटिंग में जाना है, जेस्चर्स एडिशनल सेटिंग में जाना है, उसके बाद में जेस्चर्स सिस्टम नेविगेशन पे जाइए, वापस बटन्स अगर चाहिए तो नॉर्मल जो नीचे बटन्स होते हैं वो बटन्स आपके ऑटोमेटिकली आ जाएंगे। अब मैंने वापस से इसे बटन्स पे जो है वो सेट करके रखा हुआ है। उसके बाद में यहाँ पे जो कैमरा वाला वीडियो है तो वो अगले इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ, पूरा कैमरा के बारे में डिटेल में मैं बताने वाला हूँ कि कैमरा में आपको कौन से कौन से रैम मिल, मतलब कौन से कौन से मेगापिक्सल्स पे ये आप इसे यूज़ कर सकते हो realme Narzo 70X को, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ। उसके साथ में मैं आपको एक और चीज़ बताने वाला हूँ कि जो नार्जो प्रो वर्जन होता है realme Narzo Pro वाला, तो ये प्रो के बारे में भी हम इन्फॉर्मेशन आपको अगले वीडियो में देंगे कि प्रो में या फिर 70X में डिफरेंस क्या है, बेसिकली आपको कौन सा लेना चाहिए आपके हिसाब से एंड आपको लिए कौन सा बेहतरीन यहाँ पे ऑप्शन हो सकता है। तो दोनों के बारे में इन्फॉर्मेशन आपको अगले वीडियो में डेफिनेटली मिलने वाला है। ये वाला जो फ़ोन है realme Narzo 70X, क्या आप इसे परचेस करना चाहते हो या फिर नहीं चाहते, वो आप डेफिनेटली नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो। काफ़ी बढ़िया डिवाइस तो ये है फिलहाल। अब जो है मैं इसका कैमरा वाला शूट करता हूँ, उसके बाद मैं बैटरी वाला शूट भी आपके लिए यहाँ पे लेकर के आएंगे हम लोग कि बैटरी इसकी कैसे चलती है, किस तरीके से चलती है, ताकि आपको वो देखने में आसानी हो जाए realme Narzo 70X।
ओके गाइस, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। और हाँ, कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि इसके review अगर मैं देना चाह रहा हूँ तो यहाँ पे मैं आपको अगले आने वाली वीडियोस के अंदर पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ। लेकिन यहाँ पे मैं आपको सिंपल सी चीज़ें हैं जो इसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो शायद से आपको पता होनी चाहिए। अब वो कौन सी कौन सी चीज़ें वो सबसे पहले तो आपको समझना चाहिए। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो सेटिंग में हम आ चुके हैं। अब सेटिंग में आने के बाद में यहाँ पे कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो शायद से आपको पता होनी चाहिए कि इसका टॉक टाइम आपको कितना मिलता है। टॉक टाइम से मेरा मतलब होता है कि आप नॉर्मल रिचार्ज की बात यहाँ पे नहीं चल रही है, लेकिन अगर आप इसे फुल चार्ज करते हो तो कितना टाइम तक आप इससे बातें कर सकते हो, कितना टाइम तक आप इसमें गाना सुन सकते हो, वो सभी चीज़ों के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपको बता दूँ अभी। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे मैं बात करूँ कि ये जो डिवाइस है realme Narzo 70X, इसमें से हम कितना टाइम तक बातें कर सकते हैं आगे वाले से, तो अगर मैं कहना चाहूँ यहाँ पे तो आप यहाँ पे नॉन स्टॉप फ़ोन कॉल पे इससे बात कर सकते हो लगभग थर्टी फोर आवर्स पॉइंट टू, मतलब thirty four point two hours तक आप उससे बात कर सकते हो, लगभग हो जाता है डेढ़ दिन के आसपास। तो क्या आप इतना टाइम तक किसी के साथ बात कर सकते हो? अगर कर सकते हो तो अच्छी बात है, लेकिन इसके अंदर ये जो है फीचर आपको मिलता है। म्यूजिक की बात करी जाए तो 81.3 आवर्स का आप म्यूजिक सुन सकते हो, लगभग साढ़े तीन दिन के आसपास, थोड़ा सा कम। यूट्यूब की बात करें, अगर यूट्यूब देखना चाहते हो तो लगभग डेढ़ दिन के आसपास 15.9 आवर्स। एंड जो स्टैंड बाय टाइम रहेगा, मतलब अगर आप इसे बस चार्ज करके रख देते हो तो लगभग 645 आवर्स तक ये स्टैंड बाय पे रहेगा, मतलब कि 26 दिन तक ये नॉर्मल आपका डिवाइस यहाँ पे रह सकता है अगर आपने इसे बस ऐसे ही चार्ज करके अगर रख दिया है तो, मतलब कि लगभग यहाँ पे साइड से बटन प्रेस करके रखा है तो। तो ये होता है guys overall Realme Narzo 70X के बारे में इंफॉर्मेशन। अब देखिए मेरे पास realme Narzo 70X का है, उसी के साथ में जो Narzo 70 Pro है, तो दोनों वर्जन अपने पास अवेलेबल है फिलहाल। तो 70X and 70 Pro, अगर आप कंफ्यूज हो दोनों में से कौन सा लेना चाहिए तो मैं दोनों के बारे में इंफॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ अगले वीडियोस में। तो आने वाले वीडियोस आप डेफिनेटली चेक कर लीजिए। अगले वीडियो में तो सबसे पहली चीज़ तो आपको यहाँ पे इसका कैमरा का टेस्टिंग मिलेगा कि कैमरा।